2 साल पुरानी इस तस्वीर पर गौर कीजिए। दिल्ली का प्रदूषण घटाने के लिए सीएम केजरीवाल ने एक स्मॉग टावर का उद्घाटन किया था। 20 करोड़ से लगा था ये टावर और दिल्ली की जनता को लगा कि अब अगले साल दम नहीं घुटेगा। केजरीवाल साहब बहुत जबरदस्त और नई तकनीक लेकर आए हैं।
पोल्यूशन से लड़ने के लिए, अपनी हवा साफ करने के लिए आज दिल्ली में देश का सबसे पहला स्मोक टावर लगाया जा रहा है।
अब 2 साल बाद अपने आसमान की तरफ देखिए और टीवी स्क्रीन पर चलने वाली इन तस्वीरों को याद कीजिए। प्रदूषण भगाने के लिए 20 करोड़ की टेक्नोलॉजी का दम निकल चुका है, ठीक उसी तरह से जैसे दिल्ली में रहने वाली जनता का प्रदूषण से। ये मशीनरी काम क्यों नहीं कर रही? इतने पैसे खर्च करके प्रदूषण कम करने में ये काम क्यों नहीं आई? ये सवाल पूछना बनता है, क्योंकि मसला आपकी सेहत का है और पैसा आपकी जेब का।
डीपीसीसी के चेयरमैन अश्विनी कुमार जी बने। से स्मॉग टावर के लिए जो आईआईटी बॉम्बे और जो अलग अलग एजेंसियां मिलके काम कर रही थी, उनका जो है पेमेंट बंद कर दिया और वो स्मॉग टावर जो फर्दर काम कर रहा था उस स्मॉग टावर काम करना बंद कर दिया।
अब स्मॉग टावर में ही केंद्र बनाम दिल्ली सरकार का टकराव होने लगा है। बहरहाल मंत्री जी के पास सफाई है, लेकिन इससे काम नहीं चलेगा, क्योंकि केजरीवाल के मंत्री ने तो ये भी कहा था कि अब दिल्ली में BS3 और BS4 वाली गाड़ियों की एंट्री नहीं होगी। क्या वाकई ऐसा हो रहा है? दिल्ली गाजीपुर बॉर्डर पर खुद ही देख लीजिए। थोड़ी ही दूरी पर दिल्ली कौशाम्बी का बॉर्डर है। यहां भी वाहन की चेकिंग के नाम पर कोई मौजूद नहीं था। बॉर्डर पर भले ही कोई देखरेख करने वाला ना हो, लेकिन दिल्ली में ट्रैफिक पुलिस मुस्तैद दिखी। गाड़ियों की चेकिंग हो रही थी। जिसकी गाड़ी BS4 वाली थी उसका चालान कर दिया।
मुझे पता ही नहीं है, ये बता रहे हैं जो BS3 और BS4 में ये हुआ है, लेकिन आज तक तो कोई ऐसा हम लोग को पता ही नहीं है कुछ। चीज़ को गवर्नमेंट को देखना चाहिए और इसको एडवर्टीजमेंट के तरह चाहे आप पब्लिक को जागरूक करने के लिए बताना चाहिए था। अब ऐसे थोड़ी है, मालूम है नहीं है और आप चालान काट रहे हो, गाड़ी बंद कर रहे हो।
अभी हवा जहरीली है, इसलिए सब एजेंसियां लगी हुई हैं। कुछ जगह मुस्तैदी दिखती भी है, लेकिन 2 महीने बीतने के बाद वही ढाक के 3 पात। सिस्टम सुस्त हो जाएगा और सरकार मस्त। अगर 12 महीने मिशन मोड में काम होगा तो फिर 2 महीने दिल्ली गैस चैम्बर नहीं बनेगी।